दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड़ वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब हो जाएं और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना है अब सब्सक्राइब करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने जिएगा और पहला इकन को दबना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाए करें जब यह उनको नई वीडियो बनाय करतेंगे उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिएगा बैल आइकन को दबा दीजिएगा वीडियो को लाइक और कॉमेंट करके जरूर जाना है आपने तो चलिए हम बताते हैं आपको किस तरीके से आज की अ कहां परी दाइब करने हैं तो उसके लिए आप किया करतै आप टाइप करते हैं उसे आपके कीवोड से टाइप करते हैं लेकिन अगर मैं आपसे वह लह कि उस चीज को अप सिर्फ बोल कर ही टेक्स्ट बना सकते हैं तो यह क्या पॉसिबल है आपको बहुत सारे लोगों को यह चीज पता होगी कि यह चीज पॉसिबल है जिसके लिए आप यूज करते हैं Google के बहुत सारी application बनी हुई है उनका text to speech करके ही बनी हुई है उनका तो ऐसी एक application मैं आपकी सामने लेके आया हूँ जिसे आप जैसे ही खुल लेंगे जो कि बहुत ही easy to use है जो Google के concept को ही use करती है ओके यहां पे आप जो भी चीज बोलेंगे उस चीज को आप text में convert कर सकते हैं ओके दोस्तों तो बहुत अच्छी application मैं personally इसे use करता हूँ यहां पे सबसे पहले तो आप बहुत सारी language जैसे की उपर देख सकते है अफरीकन जितनी भी languages में यहां यूज करना चाहते हैं आप यहां पे languages देख सकते मलेशिया की है जावानीज है यहां फिर जो भी है इंडो कुझे select कर सकते हैं Hindi English जो भी आपने select करनी है ओके आप इसे खोलिएगा और इसे use करने start कीजिएगा जैसा कि मैं आपको बता देता हूँ ओके तो यहां पे Hindi में यह बोलने के लिए बोला इसकी से पहले यहां पे नीचे कुछ settings है मैं बताएता हूँ सबसे पहले यह mic की setting है इसके बारे मैं बताइता हूँ इस पे hold करके आपको चालू करना है और कुछ record करना है जैसे मैं करता हूँ Hello मेरा नाम विशाल अगरवाल है मैं एक engineer हूँ मैं एक software test engineer हूँ और साथ की साथ मैं एक YouTuber भी हूँ देख सकते हैं यह सारी चीछ टेक्स में बदल चुकिंग है कितनी आसानी से सबकुछ इसने सही सही record किया है अब इस चीज़ को आपने copy करना है तो नीचे copy के लिए option है copy कर सकते हैं इसके अलाबहें आपने कुछ टेक्स जैसे कि मैंने कॉपी गिया तहुच सेंग सकते हैं या पर यहां परुए देख पाएंगे जैसे कि Welcome Note में यहाँ पर मेरा एक बना हुआ है इसके लाभब होम पर बापस आ सकते हैं Languages में जा सकते हैं और Languages चेंज हो गयरा कर सकते हैं ओके उपर सेटिंग का option भी है तो सेटिंग अगर आपने और explore करनी है तो आप और explore कर सकते हैं तो जो सार है इस application का जो पूरा इस application का यूज है वो मैं आपको बता चुका हूँ आप इसे use कर सकते हैं तो इस application को जरूर यूज कीजिए बहुत easy light weighted user friendly है यह application ओकी तो मज़ा आएगा अगर आप इस application को यूज करते हैं तो वीडियो अगर आपको पसंद आईए तो like जरूर कर लेना है अपने channel को subscribe जरूर करना है और bell icon को दबाएब अगर नहीं जाना है बहुत जल हम आपको मिलेंगे next video में ऐसी ही amazing tips, tricks और नहीनी वीडियो में नहीनी apps के साथ तो please channel को subscribe कर लिजेगा बहुत जल मिलेंगे next video मे तर तक के लिए, bye